नमस्कार, आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं कुंजपुरा रोड करनाल से, जहां पर कुंजपुरा रोड मेन मार्केट के पास जो है यहां आसपास शोरूम है। इस बीच खाली जगह में आग लग गई है। जी हां, आग लग गई है। बहुत ज़्यादा नुकसान ज़रूर हो सकता है क्योंकि आसपास सभी बड़े बड़े शोरूम हैं, कपड़ों के शोरूम हैं जो जल्द आग पकड़ लेते हैं। बहुत ज़्यादा तेज़ जो है आग बढ़ती जा रही है। आप देख सकते हैं ये खाली पड़ा प्लॉट है जिसके अंदर भयंकर आग लगी है। शायद घास फूस है, सूखी कूड़ा कचरा होगा जिसमें ये आग फैल गई है। तो आपसे अपील रहेगी वीडियो को शेयर जरूर करें। फायर ब्रिगेड को भी जो है जानकारी दे दी गई है, मौके पर पहुंचने वाली है। फिलहाल ये तस्वीरें देख सकते हैं कि कुंजपुरा मेन रोड पर ही जो है ये जगह खाली है जहां पर आग लगी है। जी हाँ, ये तस्वीरें आसपास की दुकानें, रात का समय है, फिलहाल जो है बंद होने लगी हैं, बंद हैं। और ये किस तरह से अंदर जो है कूड़े कचरे और अंदर आप देख सकते हैं कि पेड़ घास फूस है जिसके अंदर भयंकर आग लगी और धुआं धू धू कर कर काला काला धुआं जरूर नजर आया। अगर इस आग पर समय पर काबू ना पाया गया तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आग बहुत ज्यादा फैल सकती है। जी हाँ, ये तस्वीरें कुंजपुरा मेन मार्केट से आपको दिखा रहे हैं। मेन रोड पर ही ये प्लॉट खाली है जिसके अंदर भयंकर आग जरूर लगी हुई है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। अंदर जो है पेड़ भी हैं जिसके चलते जो लकड़ियां अंदर होंगी उसके चलते बहुत ज़्यादा आग जल्द ही फैल जाती है। जी हाँ, ये कुंजपुरा रोड से मेन मार्केट की तस्वीरें हैं जहां पर आसपास की दुकानें जो हैं फिलहाल बंद है, जो शोरूम है वो बंद है, आसपास कोई है नहीं और यहाँ पर आग जो है लग गई है। जी हाँ, आग लग गई है और ये देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा जो है आग फैली हुई ज़रूर नज़र आ रही है। धुआं इतना ज़्यादा जो है उठता हुआ नज़र आ रहा है। तो आपसे अपील रहेगी कि आप वीडियो को शेयर ज़रूर करें और इस तरह से कहीं भी अगर जो है आग ना लगे उसके लिए आप जो है इस तरह से खाली जगह या कूड़ा कचरा जहां पर पड़ा हो वहां पर किसी भी तरह का ज्वलनशील पदार्थ ना डालें, यानी कि कोई भी माचिस की तीली होगी या कोई भी इस तरह का पदार्थ हो गया जिससे आग फैल सकती है वो ना डालें, क्योंकि बहुत बड़े बड़े जो है शोरूम इन आग में जलकर ज़रूर खाक हो जाते हैं। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, अंदर फिलहाल जो है आग फैली हुई है, अभी अंदर ही लगी हुई है आग, क्योंकि कि जिस तरह से चार दीवारी है, प्लॉट है और साथ में दीवारें हैं तो आग अंदर है। लेकिन अगर ये आग अंदर से बढ़ जाती है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी भयंकर हो सकती है, क्योंकि अभी भी जो है बहुत ज़्यादा धुआं है, बहुत ज़्यादा आग अभी भी लगी हुई है अंदर। फिलहाल जो कूड़ा कचरा है, घास है, जिसके चलते शायद यहाँ पर कोई ध्यान भी नहीं दे रहा है कि इतनी भयंकर आग जो है यहाँ लगी हुई है। जी हाँ, कुंजपुरा मेन रोड से यानी कि मेन बाजार है करनाल का, जहाँ पर मतलब लाखों करोड़ों के शोरूम्स आप देख सकते हैं यहाँ पर हैं और यहीं पर ये तस्वीरें हैं जो इस तरह से भयंकर आग यहाँ पर लगी हुई है।
फ़िलहाल जो है फायर ब्रिगेड की गाड़ी को भी जो है मौके पर सूचना दी गई है, पहुंचने वाली होगी ताकि आग पर जल्द से जल्द जो है काबू ज़रूर पाया जा सके। अंदर पेड़ हैं जो शायद इस आग की चपेट में आ सकते हैं और आग बढ़ सकती है। अभी फ़िलहाल जो है नीचे जो भी कूड़ा कचरा या जो भी जो है पदार्थ पड़े हुए है उस सब में आग लगी हुई है। तस्वीरें आप देख पा रहे हैं कुंजपुरा रोड मेन मार्केट करनाल से, जहां पर इस प्लॉट में, इस खाली पड़े प्लॉट में भयंकर आग लग चुकी है। जी हाँ, भयंकर आग है। अभी आग किन कारणों से लगी है इस बात का जो है कोई खुलासा नहीं हो पाया कि आग कैसे लगी। हो सकता है किसी ने गलती से कोई माचिस की तीली या कोई भी ज्वलनशील पदार्थ जो है यहाँ पर फेंक दिया जिसके चलते आग पकड़ ली हो, क्योंकि जिस तरह से आ, आ, आज आप आप देख सकते हैं आजकल गर्मियां हैं और गेहूं की फसल इस तरह से उगी हुई है और लगातार खेतों में आग की खबरें सामने आती हैं कि आग जो है लग गई है, क्योंकि जरी सी भी चिंगारी जो है आजकल दिन में धूप इतनी ज़्यादा होती है जिसके चलते आग लग जाती है। फिलहाल ये रात की तस्वीरें हैं जहाँ रात को भी आग बहुत जल्दी लग रही है। जी हाँ, ये आग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा तेज जो है बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। फिलहाल अभी तक जो है फायर ब्रिगेड की गाड़ी या दमकल की जो विभाग की गाड़ियाँ हैं वो भी नहीं पहुंच पाई हैं। अभी जल, जल्द ही जो है पहुंच जाएंगी। उसके बाद आप देख सकते हैं कि किस तरह से धुआं अंदर उठता हुआ नजर, यानी कि अंदर जो है बहुत ज़्यादा आग है, क्योंकि जो है जिस तरह से ये लगा हुआ है। तो आपसे अपील रहेगी आप वीडियो को शेयर करें। ये बाजार की तस्वीरें जहां पर वाहनों का आवागमन उसी तरह से चला हुआ है। फिलहाल यहाँ पर आग लगी हुई है, अभी तक भी जो है किसी ने इसकी तरफ ध्यान, ध्यान जो है इतना नहीं दिया है। अब देखते हैं कि जो है गाड़ी कितनी देर, फिलहाल आप देख सकते हैं Dial 112 की गाड़ी मौके पर पहुंच गई है। जी हाँ, Dial 112 पहुंच गई है, यानी कि पुलिस की गाड़ी ज़रूर पहुंच गई है ताकि यहाँ पर एहतियात भी बरती जा सके और किसी प्रकार की और कोई हानि ना हो, क्योंकि ये खाली प्लॉट है तो शायद इसमें इतनी हानि ना हो, लेकिन आसपास की दुकानों में जलने का डर ज़रूर बना हुआ है कि आसपास की दुकानों में ये आग ना फैल जाए। अब Dial 112 से जो है पुलिसकर्मी मौके पर पहुंच चुके हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पर फ़िलहाल आग की तस्वीरें ज़रूर लेते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसे ही जो है दमकल विभाग की गाड़ियाँ पहुंचेगी तो इस आग पर काबू पाया जाएगा। फ़िलहाल देखा जा सकता है कि बहुत देर ज़रूर हो चुकी है, क्योंकि आग जिस तरह से लगी हुई है ये तो गनीमत है कि जो है प्लॉट खाली है उसमें आग लगी है, इसीलिए यहाँ पर कोई जान मान की हानि नहीं है। और सामने की जो दुकानें हैं वो खुली ज़रूर नज़र आ रही है। पुलिस मौके पर जो है पहुंच गई है। Dial 112 से जो है Dial 112 को सूचना दी गई थी, वो पहुंच चुके हैं। और आप फिलहाल देख सकते हैं अंदर बहुत ज़्यादा धुआं है। जी हाँ, अंदर बहुत ज़्यादा धुआं ज़रूर उठ रहा है क्योंकि अंदर जो है काफ़ी आग है। फिलहाल वो आग जो है अंदर है, ये गनीमत है कि वो बाहर तक नहीं फैल पाई है। ये तस्वीरें कुंजपुरा रोड मेन मार्केट से आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पर किस तरह से खाली पड़े प्लॉट में भयंकर आग लग चुकी है। जी हाँ, ये भयंकर आग है क्योंकि धुआं अगर आप देखेंगे तो धुएं का गुबार आपको जो है ज़रूर नज़र आ जाएगा और किस तरह से अंदर आग ही आग चारों तरफ नज़र ज़रूर आ रही है। जी हाँ, पुलिसकर्मी मौके पर हैं। अब ये देखने वाली बात रहेगी कि जो है पानी कहाँ से आएगा इसे बुझाने के लिए, क्योंकि अब तक फ़िलहाल जो है Dial 112 पहुँच गई है, लेकिन दमकल की गाड़ियाँ, फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ मौके पर नहीं पहुँची हैं। जी हाँ, अभी तक नहीं पहुँची हैं। अब देखते हैं कि कितनी देर में, क्योंकि आग जो है वो फैल ज़रूर सकती है। जी हाँ, फैल ज़रूर सकती है। जिस तरह से ये आग लगी हुई है, फ़िलहाल पुलिस जो है अपनी कार्रवाई ज़रूर करती नज़र आ रही है ताकि कोई आसपास यहाँ पर ना आ सके और किसी भी तरह से किसी व्हीकल वगैरह में भी जो है आग की चपेट में कोई व्हीकल ना आ जाए। तो आपसे अपील रहेगी, आप खबर को शेयर ज़रूर करें क्योंकि ये मेन मार्केट है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान होने का डर ज़रूर है कि किस तरह से जो है ये गाड़ियाँ भी ज़रूर यहाँ पर खड़ी हुई हैं और अंदर की तरफ ये पूरी आग जो है फैल ज़रूर चुकी है। अंदर यहाँ पर आप गाड़ियाँ देख सकते हैं कि गाड़ियों को ज़रूर हटवाया जा रहा है ताकि ये आग अगर फैल सकती है क्यों, और अगर गाड़ियों में लगी तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गाड़ियों में ज़्यादा आग ज़रूर लग सकती है। जी हाँ, गाड़ियों में पेट्रोल डीजल की टंकियाँ होती हैं जो ज्वलनशील पदार्थ है और बहुत जल्दी आग ज़रूर पकड़ लेते हैं। फ़िलहाल ये जो है रोड भी जल्दी जल्दी से जो है क्लियर ज़रूर करवाया जा रहा है ताकि यहाँ पर किसी कोई भी जो व्यक्ति है, कोई गाड़ी या व्हीकल, फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंच गई है। जी हाँ, अब जो है पहुंच गए, फटाफट से जो आग बुझाने का कार्य किया जाएगा ताकि आग पर काबू पाया जा सके और किसी भी प्रकार की कोई और ज़्यादा बड़ा नुकसान ना हो। क्योंकि ये आग अगर बात करें खाली प्लॉट में ज़रूर लगी है, लेकिन आसपास की दुकानों, आसपास के शोरूम्स में ये आग बढ़ सकती है। तो जल्द से जल्द जो है आग को बुझाया जाएगा। फ़िलहाल दमकल की जो गाड़ियां हैं मौके पर है, अगर आप देखेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा कि कितनी बुरी तरह से जो है आग ज़रूर लगी हुई है। जी हाँ, कितनी बुरी तरह से आग लगी है। फ़िलहाल जो है यहाँ पर दमकल विभाग के जो कर्मचारी है वो आग को बुझाने का कार्य शुरू करते हुए ज़रूर आपको नज़र आ जाएंगे कि यहाँ पर जो है आग को बुझाने का कार्य किया जा रहा है। जी हाँ, फटाफट से आग पर काबू पा लिया जाए ताकि कुछ भी हो। तो एक बार जो है पुलिसकर्मी मौके पर उनसे बातचीत करेंगे, क्या कुछ उनका कहना है।
फायर ब्रिगेड भी आ गई है और पुलिस कर्मचारी भी आ गई है। ट्रैफिक का कोई जाम नहीं लगने दिया, आग को काबू पा लिया गया।
नुकसान हो सकता था, भारी नुकसान हो सकता था क्योंकि मेन मार्केट है यहाँ पर, दुकानें हैं काफी।
बड़े शोरूम है, नुकसान तो हो ही सकता है जी, गर्मी का टाइम है। और कारण को भी बातचीत कर रहे हैं, कारण कुछ नहीं है कि उसमें कबाड़ पड़ा था, कबाड़ पड़ा था जिसकी वजह से किसी शरारती आदमी ने माचिस मुचिस या तीली लगा दी।
कारण पता चला है?
चाय का खोखा भी है, कोई बीड़ी सिगरेट भी करता है। जो आज का मौसम है, खास विशेष ध्यान रखना चाहिए। जो गर्मी का मौसम चल रहा है, फसलों पे भी और खासकर इस पे भी, प्लाट पे भी और भी वगैरह पे आदमी को ध्यान रखना चाहिए। क्यों सूचना 112 पे कॉल आई थी।
सूचना कैसे मिली सर आप? 112 पर कॉल आई।